The Discipline Trader जीतने वाले रवैयों को तैयार करना। Mark Douglas. मशमूलात। पेश लफ्ज़। दिबाचा। एतराफ़ात। हिस्सा अव्वल का तारुफ। एक मैंने ये किताब क्यों लिखी? दो एक नई सोच का तरीक़ाकार क्यों? हिस्सा टू तिजारती माहौल की नौइयत। एक नफ्सियाती नुक्ता नज़र से। तीन बाज़ार हमेशा सही होता है। चार मुनाफा के लिए लामहदूद पोटेंशल है। और नुकसान। पाँच कीमतें नंबर के साथ मुस्तकिल हरकत में है। शुरू इख्तिताम की वजाहत की गई है। छः मार्केट एक गैर मुनज़्ज़म माहौल है। सात मार्केट के माहौल में वजूहात गैर मुतल्लिका हैं। आठ कामयाब बनने के तीन मराहिल। ताजिर हिस्सा थ्री के लिए एक फ्रेमवर्क बनाना। खुद को समझना। नौ दिमागी नौइयत को समझना। माहौलियात। दस कैसे यादें, एसोसिएशंस और अकायद। माहौलियाती मालूमात का नज़्म करें। ग्यारह हमें अपनाने का तरीक़ा सीखने की ज़रूरत क्यों है? बारह मकसद के हुसूल की हरकियात। तेरह जहनी तवानाई का इंतज़ाम। चौदह तब्दीली को मुतासिर करने की तकनीक। हिस्सा फोर कैसे बने ए नज़्म व ज़ब्त का ताजिर। पंद्रह कीमत की तहरीक की नफ्सियात। सोलह कामयाबी के मराहिल। सत्रह एक हतमी नोट। इंडेक्स। पेश लफ्ज़। मालियाती बरादरी में मेरी मुनफरिद हैसियत ने मुझे एक हज़ार नौ सौ उनासी से हज़ारों ताजिरों, ब्रोकर्स और तिजारती मुशीरों से बात करने और उनसे सवाल करने का नादिर मौका फराहम किया है। मैं कोई ब्रोकर या ख़त लिखने वाला नहीं हूँ। मैं कॉम्प्यूट्रैक का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हूँ, एक कंपनी जो स्टॉक और फ्यूचर ट्रेडर्स को तकनीकी तजज़िया फराहम करती है। मैं अपनी हैसियत को गैर जानिबदार समझता हूँ, जो लोगों को खुलकर मुझसे आज़ादाना तौर पर बात करने की इजाज़त देता है। मैंने 1960 में अपने अकाउंट के लिए trading शुरू की और बहुत जल्द अच्छी trading और मनी मैनेजमेंट के बुनियादी नफ्सियाती ब्लॉक्स से आगाह हो गया। इस एहसास की तस्दीक उन तमाम लोगों ने की है जिन्होंने मुझसे मशवरा किया है।
नतीजे के तौर पर, मैं खुलूस दिल से महसूस करता हूँ कि तिजारत में कामयाबी अस्सी फ़ीसद नफ्सियाती और बीस फ़ीसद किसी का तरीक़ाकार है, चाहे वो बुनियादी हो या तकनीकी। मिसाल के तौर पर, आपको बुनियादी और तकनीकी मालूमात का मामूली इल्म हो सकता है, और अगर आप नफ्सियाती कंट्रोल में हैं तो आप पैसा कमा सकते हैं। इसके बरक्स, आपके पास एक बेहतरीन निज़ाम हो सकता है, जिसका आपने तजर्बा किया है और तवील अरसे तक अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, फिर भी अगर नफ्सियाती कंट्रोल नहीं है तो आप खसारे में रहेंगे। एक अच्छा ताजिर तजुर्बे से जानता है कि वक्त के साथ साथ वो जीतने वाले से ज़्यादा हारने वाली तिजारत में मशगूल हो सकता है। लेकिन पैसे का इंतज़ाम और हकीकत पसंदाना स्टॉप से महफूज ख़तरात का मोहतात जायज़ा ताजिर को परेशानी से दूर रखेगा और इस बात को यकीनी बनाएगा कि बड़ी चालों पर इसे फ़ायदा होगा। मनी मैनेजमेंट दो ज़रूरी अनासर पर मुश्तमिल है, नफ्सियाती इंतज़ाम और risk management. ख़तरे का इंतज़ाम उन नफ्सियाती अवामिल से होता है जो ताजिर की तरफ से सही मानों में समझे जाते हैं और ख़तरे पर गौर करने से पहले जगह पर होते हैं। मैं ख़ास तौर पर नए ताजिरों और मार्केट के शुरका को ख़बरदार करूंगा कि आपके मुहर्रिकात को पढ़ना और गैर फ़आल तौर पर तजज़िया करना यकीनन एक ज़रूरत है, लेकिन तेज़ाबी टेस्ट दबाव में फ़आल तिजारत के साथ आता है। आहिस्ता से शुरू करें। हर तिजारत से सवाल करें। इसकी हौसला अफजाई किया। तिजारत का इंतज़ाम कैसे किया गया? क्या ये कामयाब रहा? क्यों? क्या आप हार गए? क्यों? अपनी तशख़ीस लिखें और अपनी अगली तिजारत करने से पहले अपने तबसरों का हवाला दें। कॉम्प्यूट्रेक के तमाम बड़े सेमिनार्स में मेरी कोशिश होती है कि वर्कशॉप के लीडर को trading के नफ्सियाती पहलुओं पर हाज़रीन से खिताब किया जाए। वो संगीन काटने वाला जो आपकी इक्विटी को ख़त्म करता है और आपके मुनाफा के साथ गायब हो जाता है, वो पुरअसरार और हर जगह मौजूद वो नहीं है, बल्कि एक सादा गुमराह। मीडिया ने अपने बच्चों को कत्ल करने से ठीक पहले कहा, मैं जानता हूं कि मैं क्या बुराई करने वाला हूं, लेकिन मेरा गैर माकूल नफस मेरे हल से ज़्यादा मजबूत है। अगर ये जज्बा आपके जहन साजी की अक्कासी करता है जब आप तिजारत करते हैं, तो The Discipline Trader यकीनी तौर पर इस किस्म की किताब है जिसे आप पढ़ रहे हैं। इस किताब को पढ़कर क्या खुशी हुई। मेरी अपनी तालीम ने मुझे बहुत मुश्किल रास्ता खर्च किया।
मैं अपने आप को सफ़हात में पढ़ सकता हूँ, ये मैं हूँ, वो मैं हूँ। मार्क ने एहतियात से अपनी किताब को एक जामे मंतिकी मुकालमे में ढाला है। ये इस तरह पढ़ता है जैसे आप उसके साथ हैं और वो इसे एक दोस्त के तौर पर समझा रहा है, जिससे मैं जानता हूँ कि आप लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। आप खुश किस्मत हैं क्योंकि आप अभी वक्त निकाल रहे हैं, इससे पहले कि आप कोई संगीन गलती कर बैठें। मुझे उम्मीद है कि आप अपने बारे में सीखेंगे और अपने हुनर का मुताला करेंगे। जो ताजिर सोचने और मश्क करने के लिए वक्त निकालते हैं, वो जिंदा रहेंगे और मुमकिना तौर पर खुशहाल होंगे। दिबाचा The Discipline Trader एक कामयाब स्टॉक या फ्यूचर ट्रेडर बनने के लिए ज़रूरी खुद नज़्म व ज़ब्त और ज़ाती तब्दीली की नफ्सियात को समझने के लिए एक जामे गाइड है। ये किताब तिजारती दुनिया की गैर मामूली नफ्सियाती खसूसियात को कामयाबी के साथ ढालने के लिए एक कदम बा कदम रहनुमा के तौर पर काम करेगी। मैं कहता हूँ मुताबकत करना क्योंकि ज़्यादातर लोग जो तिजारती माहौल में कदम रखते हैं वो उसे इस सकाफती माहौल से बिल्कुल मुख्तलिफ तस्लीम नहीं करते जिसमें इनकी परवरिश हुई है। इन इख्तलाफात को तस्लीम न करते हुए उनके पास ये जानने का कोई तरीका नहीं होगा कि उन्होंने मुआशरे में मुअस्सिर तरीके से काम करने के काबिल बनाने के लिए जो अकायद हासिल किए वो तिजारती माहौल में नफ्सियाती रुकावटों के तौर पर काम करेंगे, जिससे बतौर ताजिर उनकी कामयाबी को हासिल करना इंतहाई मुश्किल हो जाएगा। कामयाबी की इस सतह तक पहुंचने के लिए जिसकी वो ख्वाहिश करते हैं, क्योंकि ताजिर उन्हें कम अज़ कम कुछ, अगर बहुत से नहीं तो इन तरीकों में तब्दीलियां करने की ज़रूरत होगी जो वो मार्केट की कार्रवाई को समझते हैं। दूसरे समाजी माहौल के बरक्स तिजारती मैदान में बहुत सी खसूसियात हैं जो इस ताजिर से बहुत ज़्यादा ख़ुद पर काबू और ख़ुद एतमादी की ज़रूरत होती है जो उसके अंदर कामयाबी से काम करने का इरादा रखता। ताहम हम में से बहुत से लोगों में ये ख़ुद पर काबू नहीं पाया जाता है क्योंकि बच्चों के तौर पर हमने एक मुनज़्ज़म माहौल में काम करना सीखा था जहां हमारे रवैये को ख़ुद से ज़्यादा ताकतवर शख्स के ज़रिए कंट्रोल किया जाता था, जिसका मकसद मुआशरे की तवक्कुआत के मुताबिक हमारे रवैये को जोड़ना था। इस तरह हमें बैरूनी कुव्वतों ने जज़ा व सज़ा के निज़ाम के ज़रिए कुछ ख़ास तरीके से बर्ताव करने पर मजबूर किया। इनाम के तौर पर हमें किसी मतलूबा अंदाज में इजहार ख्याल करने की आज़ादी दी जाएगी। सज़ा के तौर पर हम आ तो वो हासिल करने से रोका जाएगा जो हम चाहते हैं, जज्बाती दर्द का बाइस बनते हैं, हमें जिस्मानी सज़ा की मुख्तलिफ शक्लों से दो चार किया जाता है जिससे जिस्मानी तकलीफ होती है।
नतीजे के तौर पर, रवैये पर काबू पाने की वाहिद शक्ल जो हमने आम तौर पर अपने लिए सीखी थी, दर्द के ख़तरे पर मबनी थी, या तो जज्बाती या जिस्मानी, किसी से या किसी ऐसी चीज़ से जिसे हम खुद से ज़्यादा ताकत के तौर पर समझते थे। और चूँकि हमें अपनी ज़ाती ताकत को दूसरे लोगों के हवाले करने पर मजबूर किया गया था, इसलिए हमने फितरी तौर पर उसी जहनी फ्रेमवर्क से कामयाबी के लिए अपने बहुत से रिवायती वसाइल तैयार किए, वो मखसूस तरीके जिनमें हमने हासिल करना सीखा। इसके मुताबिक हमने सीखा कि जो कुछ हम चाहते हैं इसे हासिल करने का वाहिद तरीका हमसे बाहर की चीज़ों पर जोड़ तोड़ और ज़बरदस्ती तब्दीलियाँ करने की ताकत हासिल करना है। एक चीज़ जो आप एक ताजिर के तौर पर सीखेंगे वो ये है कि जो ज़हनी वसाइल आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हासिल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो तिजारती माहौल में काम नहीं करेंगे। ताकत और कंट्रोल जो बाज़ारों में हेरा फेरी करने के लिए ज़रूरी हैं, उनसे वो काम करवाएं जो आप उनसे करना चाहते हैं, चंद अफराद के अलावा सबसे बालातर है। और आपके रवैये को कंट्रोल करने के लिए जो बैरूनी रुकावटें मुआशरे में मौजूद हैं वो मार्केट के माहौल में मौजूद नहीं हैं। बाज़ारों का आप पर कतई तौर पर कोई इख्तियार या कंट्रोल नहीं है, आपके तर्ज अमल की कोई तवक्को नहीं है और आपकी फलाह व बहबूद का कोई ख्याल नहीं है। अगर दर हकीकत आप बाज़ारों को कंट्रोल या हेरा फेरी नहीं कर सकते और बाज़ारों का आप पर कतई तौर पर कोई इख्तियार या कंट्रोल नहीं है, तो आप जो कुछ महसूस करते हैं और आपके नतीजे में होने वाले रवैये की जिम्मेदारी सिर्फ आप पर है। एक चीज़ जिस पर आप काबू पा सकते हैं वो खुद है। एक ताजिर के तौर पर आपको ये इख्तियार हासिल है कि या तो अपने आप को पैसा दें या दूसरे ताजिरों को अपना पैसा दें, और जिन तरीकों से आप ऐसा करने का इंतखाब करते हैं उनका तयन मुतअद्दिद नफ्सियाती अवामिल से किया जाएगा जिनका बाज़ारों से बहुत कम या कोई ताल्लुक नहीं है। और ये तब तक होगा जब तक कि आप कुछ नई महारतें हासिल नहीं कर लेते और ये भी सीखते हैं कि बाज़ार के माहौल में मौजूद हालात के मुताबिक ख़ुद को किस तरह ढालना है। इस माहौल में कामयाबी से काम करने के लिए आपको ये सीखने की ज़रूरत होगी कि अपने आप को ऐसे तरीकों से कंट्रोल करना है जो आपके लिए बिल्कुल अजनबी हो सकते हैं। आपको ये भी सीखना पड़ेगा कि आप अपने नुक्ता नज़र को तब्दील करने के लिए अपने आप को ज़हनी आज़ादी कैसे दें ताकि तिजारती मैदान में आप जो चाहें हासिल करने के मुतबादिल इम्कानात को देखें, कत नज़र इसके कि आप इसे कैसे हासिल करने जा रहे हैं। सिर्फ चंद ही ताजिर हैं जिन्हें ये एहसास हुआ है कि वो अकेले अपने अमाल के नताइज के ज़िम्मेदार हैं।
इससे भी कम वो लोग हैं जिन्होंने इस एहसास के नफ्सियाती असरात को कबूल किया है और जानते हैं कि इसके बारे में क्या करना है। शाज़ व नादिर ही हम में से कोई ये सीखता है कि ऐसे मैदान में कैसे काम करना है जो तख्लीकी इजहार की मुकम्मल आज़ादी की इजाज़त देता है, जिसमें कोई बैरूनी ढांचा किसी भी तरह से महदूद नहीं होता। तिजारती माहौल में आपको अपने कवानीन खुद बनाने होंगे और फिर उनकी पाबंदी करने का नज़्म व ज़ब्त हासिल करना होगा। मसला यह है कि कीमत की नकलो हरकत सयाल होती है, हमेशा हरकत में रहती है, बिल्कुल उन इंतहाई मुनज़्ज़म वाक़यात के बरक्स जिनके हम में से अक्सर लोग आदी हैं। मार्केट के माहौल में आपके सामने आने वाले फैसले इतने ही लामुतनाही होते हैं जितने कीमत की हरकत से आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं। आपके पास सिर्फ नहीं है। हिस्सा लेने का फैसला करने के लिए आपको ये भी फैसला करना होगा कि कब दाखिल होना है, कब तक अंदर रहना है और किन हालात में बाहर निकलना है। एतराफ़ात। ज़्यादातर लोग शायद इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि किताब लिखना एक बहुत मुश्किल काम है, जिसके लिए मुसन्निफ़ की ज़िंदगी में अक्सर लोगों की मदद और मदद की ज़रूरत होती है। बहुत से लोग हैं जिनको मैं इस किताब को हकीकत बनाने में मदद करने में अहम किरदार के तौर पर तस्लीम करना चाहता हूँ, बशमूल मेरे वालिदैन, जॉन और हेलन यूसेन, मेरे भाई और बहन क्रेग, डैन और सैंडी यूसेन, उनके तमाम प्यार और तआवुन के लिए, ब्रैड जॉनसन, trading रवैये की हरकियात में मेरा पार्टनर, अपने तमाम तर सब्र और मेहरबानी के लिए, शुरू करने में मेरी मदद करने के लिए Jim Sutton, Bonnie Marlowe, Jack Bernstein, Elizabeth McKenzie, Michael Headley, Steve Sokanak और जैक कार्ल, उन तमाम ताजिरों के साथ जिनके साथ मैंने गुज़िश्ता छह सालों में काम किया है, ख़ास तौर पर Jim Griswold, Jerry Stehelnucker, Jack Braswell, Steve Bianucci, Mike Gamble और चक पेटिट उनकी दोस्ती और तआवुन के लिए मुझे एक मुकर्रर और मुसन्निफ़ के तौर पर इजहार ख्याल करने का मौका फराहम करने के लिए टिम स्लेटर, रीच मिलर उसकी हिमायत और अच्छे दोस्त होने के लिए, लोरी और निकी मार्लो इस खुशी के लिए जो वो मेरी ज़िंदगी में लेकर आए। और सबसे बढ़कर मेरे दोस्त और साथी मुसन्निफ़ कर्ट लीलैंड हर इस चीज़ के लिए जो उसने मुझे सिखाया है और मुझे रास्ता दिखाया है।